हेलो बच्चों, मैं सफी सर आप सबका स्वागत करता हूं आपके चैनल Aafiya chemistry point में। आप सभी को नमस्ते। आज का वीडियो जो है स्पेशल बिहार बोर्ड class 10th के विद्यार्थियों के लिए है। आखिर क्यों है? क्योंकि आज की वीडियो में आप लोग को क्या करने वाले हैं, class 10th science biology का एक यूनिट है, यूनिट 1, जिनका नाम क्या है, जैव प्रक्रम। तो इस यूनिट के जो है 10 ऐसे very very important objective questions answer के साथ बतलाने वाले हैं इस वीडियो में, जो आपके बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। जितने भी बिहार बोर्ड class 10 के विद्यार्थी हैं उन सारे विद्यार्थियों से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, विनती है बाबू, इन प-, इन दसों objective question का आंसर जो है पूरी ईमानदारी से आप लोग को कंप्लीट कर लेना है, क्योंकि ये सारा क्वेश्चन जो है क्वेश्चन बैंक से, अ, सेलेक्ट यानी सजेस्ट किया हुआ क्वेश्चन है, और वही क्वेश्चन हम सजेस्ट और सेलेक्ट किए हैं, अ, जो आपके बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। और आप सबको मालूम है class 10th science biology का एक यूनिट है, यूनिट का नाम है जैव प्रक्रम, ठीक है। आ, इसी यूनिट का जो है ना हम 10, कितना बाबू, 10, ज्यादा नहीं, 10 very very important objective question, इन दसों objective question का आंसर आप लोग हर हाल में कंप्लीट कर लेना है। चलिए ठीक है, चलिए ज्यादा आप लोग का समय नहीं लेंगे, फटाफट आप लोग को क्या करेंगे, आंसर बतलाएंगे ताकि आप लोग को अच्छा लगे, वीडियो काफी ज्यादा लॉन्ग ना हो। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 देख लीजिए। आप देखिए बाबू, आप लोग का एग्जाम जो है 15 फरवरी 2024 से बोर्ड एग्जाम स्टार्ट होने वाला। पढ़िए घर में, मेहनत कीजिए, मेहनत करोगे तभी ना आप लोग, आप लोग का रिजल्ट बनेगा, ठीक है। तो पढ़िए घर में। चलिए क्वेश्चन नंबर 1, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, तो किसको नहीं पता है? क्वेश्चन देखने से पता चल जाता है कि नहीं ये क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है। हकीकत में ये क्वेश्चन 2024 बोर्ड एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, लीवर हो जाएगा, ए इसका सही जवाब हो जाएगा। मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर है, ठीक है। तो चलिए हम डायरेक्ट आप लोग को आंसर बतला रहे हैं, फटाफट आंसर आप लोग को बतलाएंगे ताकि जो है वीडियो काफी ज्यादा लॉन्ग ना हो। क्वेश्चन नंबर 2, मानव हृदय में कितने कोष्टक होते हैं? तो मानव हृदय में कितने कोष्टक होते हैं? 4 कोष्टक होते हैं। तो 4 कौन सा ऑप्शन में, बी, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन 2022 हो गया, 21 हो गया, 11 हो गया, बिहार बोर्ड ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। चलिए को-, तीसरा क्वेश्चन, पौधे में उत्सर्जी पदार्थ है, गोंद, टेनिन, रेजिन सभी, तो ये तीनों आपका जो है पौधे में उत्सर्जी पदार्थ है, तो सभी हो जाएगा, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा ना, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका स-, सभी हो जाएगा, 22 और 20 में आया हुआ है बिहार बोर्ड ऑब्जेक्टिव में। क्वेश्चन नंबर 4 देख लीजिए, एक वयस्क मनुष्य के कितने दांत होते हैं? तो सबको मालूम है ना बाबू, आप लोग जानते हो सर, आप लोग को बतलाए होंगे, आप लोग अच्छे बच्चे हो, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, 32 हो जाएगा। क्वेश्चन जो है 2022 2017 बिहार बोर्ड ऑब्जेक्टिव में आया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 5, कौन सा एंजाइम वसा पर क्रिया करता है? तो किसको नहीं पता है, लाइपेज हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 2022-20 ये बिहार बोर्ड ऑब्जेक्टिव में आया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 6 है, दांत की सबसे ऊपरी परत है, तो कौन है? इनामेल, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, 2021 में आया हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका कितना, 5 कंप्लीट, अ, पांच, हाँ छह कंप्लीट हो गया ना, क्वेश्चन नंबर छह कंप्लीट हो गया। <clears throat> क्वेश्चन नंबर पांच में क्या था आपका, कौन सा एंजाइम वसा पर क्रिया करता है, लाइपेज, यानी सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दांत की सबसे ऊपरी परत इनामेल हो जाएगा इसका सही जवाब, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आप सात देख लीजिए, सात में क्या है, मत्स्य का मुख्य श्वसन अंग है, तो किसको नहीं पता है, गिल्स इसका राइट आंसर हो जाएगा। 2020 बिहार बोर्ड ऑब्जेक्टिव में आया हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर आपका सात कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर आठ, पौधों में, पौधों पत्तियों में गैसों का आदान प्रदान किसके द्वारा होता है, ये तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है 2024 के लिए, स्टार लगा देते हैं, डबल स्टार। चलिए, क्योंकि ये very very important question, last जवाब क्वेश्चन 2024 के लिए, रंध्र हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन पढ़ेंगे, वीडियो काफी ज्यादा लॉन्ग हो जाएगा, आप लोग को अच्छा नहीं लगेगा, इसीलिए आप लोग को क्या करना है, जो क्वेश्चन को जो है दिमाग में सेट कीजिए कि हाँ इस क्वेश्चन का आंसर ये होगा, बस आंसर आप लोग को याद रखिए, क्वेश्चन आंसर याद रखिए, बस ऑप्शन कुछ भी रहेगा आंसर याद रहेगा, आप आराम से बना पाओगे, बना लोगे। क्वेश्चन नंबर नौ है, चलिए क्वेश्चन नंबर नौ देख लीजिए आपका क्वेश्चन नंबर नौ क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रकाश संश्लेषण होता है तो कब होता है, दिन में होता है। सर आप लोग को बतलाए, ऐसे भी आप लोग जानते हो 2022 15 बिहार बोर्ड ऑब्जेक्टिव में आया हुआ है। आज की वीडियो का अंतिम क्वेश्चन, फूल का कौन सा भाग फल में बदलता है, तो अंडाशय इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, सी इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, अंडाशय। चलिए ये क्वेश्चन 2020 बिहार बोर्ड ऑब्जेक्टिव में आया हुआ है। ऐसे भी आज की वीडियो में आप लोग को कितना question, 10 very very important objective question answer के साथ बतलाए हैं, और ये सारे क्वेश्चन जो है आपके बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए इंपॉर्टेंट है बाबू। ये सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग को पूरी ईमानदारी से कंप्लीट करना है। क्यों कंप्लीट करना है, क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए आज का वीडियो आप लोग को कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। जो हमारे चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।